दस मिनट भी नहीं लगे कि चटपट फैसला कर दिया कि भारत तब पहले जैसा भारत नहीं रहा भारत ताकतवर भारत बनता जा रहा है शरूरत पड़ी तो भारत सीमा के इस पार भी मार सकता है और शरूरत पड़ी तो सीमा के उस पार भी जाकर भारत मार सकता है भारत के बारे में एक धारणा यह भी थे है कि भारत बहुत कम्जोर देश है तक अब यह धारणा धीरे धीरे काफी हद तक तारी दुनिया में अब तमाब छोचुकी है यह हमारी हैशियत बनी है उरियो पुलवामा की जो घटना हुई मैं ही ग्रिह मंत्री था बहुत ही दुरभागेपुन घटना थी और जब मैं अपने शही जवानों का सौव अपने करद्धी पर लेकर आगे वढ़ रहा था उस समय हम जो मरहस्तिती थी हमारी उसको सब्दों में बया नहीं कर सकता जाने के बाद तुरंट प्राइम मिनिस्टर के साथ एक बैठक हुई है बैनों भाईयों मैं इस प्राइम मिनिस्टर के विल पावर की कि मैं सरहना करना चाहूंगा दस मिनट भी नहीं लगे एक चटपट फैसला कर दिया और आप ने देखा कि उसके बाद हमारे सेना के दुआनों ने सीमा की इस पार ही नहीं बलकि उस पार जाकर आतंकवारियों का सफाया करने में काफी काम्यावी हासिल जेए यानि भारत की नेह मेसेज सारी दुनिया को देने में काम्यावी हासिल कि भारत तब पहले जैसा भारत नहीं रहा, भारत ताकतवर भारत बनता जा रहा है, शरूरत पड़ी तो भारत सीमा के इस पार भी मार सकता है और शरूरत पड़ी तो सीमा के उस पार भी जाकर भारत मार झाल झाल